बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Sports Tak में। Team India का Coach कौन बनेगा, ये एक ऐसा सवाल है जिसका जवाब हर कोई चाहता है, क्योंकि Team India के कोचिंग पद के लिए आवेदन शुरू हो चुके हैं और तमाम चर्चाएं हैं कि ये Coach बन सकते हैं, वो Coach बन सकते हैं। यहाँ पर गौतम गंभीर, रिकी पॉन्टिंग से लेकर ना जाने कितने दिग्गजों का नाम सामने आ रहा है। महिला जयवर्धने भी उस लिस्ट में शामिल हो रहे हैं जिनके बारे में कहा जा रहा है कि वो Team India के नए Coach बन सकते हैं। ऐसे में दो दिग्गज खिलाड़ी जिन्होंने Team India का Coach बनने से इनकार कर दिया है। आपको हम बताते हैं कि ये कौन से ऐसे पूर्व cricketer हैं जो Team India के कोचिंग पद के लिए इंटरेस्टेड नहीं है और इनके नाम की चर्चा चल रही थी, लेकिन अब इन्होंने खुद आकर बता दिया है कि ये Team India का Coach नहीं बनने वाले हैं। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं रिकी पॉन्टिंग के साथ। पूर्व ऑस्ट्रेलियाई कप्तान रिकी पॉन्टिंग, जो ऑस्ट्रेलिया को कई वर्ल्ड कप भी जिता चुके हैं, कई और आईसीसी ट्रॉफी भी जिता चुके हैं। ऐसे में अब रिकी पॉन्टिंग Team India के नए Coach नहीं बनेंगे, ये उन्होंने खुद कह दिया है। तो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं रिकी पॉन्टिंग आखिर कह क्या रहे हैं। ये बयान है, आप इसको समझिए, मैं आपको इसका हिंदी में अनुवाद बता देता हूँ। रिकी पॉन्टिंग कह रहे हैं इंडिया के Coaching Job को लेकर कि I have seen a lot of reports about it. मैंने बहुत सारी रिपोर्ट्स देखी है, मैं इसको आपको फटाफट बताता हूँ और सोशल मीडिया पर भी काफ़ी सारी चीज़ें देखी है, लेकिन बता देता हूँ कि कुछ वन टू वन कन्वर्सेशन हुई थी वहाँ पर आईपीएल के दौरान और जिस तरीके से इंटरेस्ट था कि me as to whether I would do it, लेकिन इसके अलावा आगे अगर आप देखें इसके अलावा तो रिकी पॉन्टिंग कहते हैं कि I love to be a senior coach of a national team, मतलब कि मैं एक नेशनल टीम का सीनियर Coach बनना चाहूँगा, लेकिन और भी चीज़ें हैं जो मेरी लाइफ में हैं और मैं अपने परिवार को, अपने घर पर समय देना चाहता हूँ, इस वजह से मैं ये इंडियन टीम की कोचिंग की जिम्मेदारी नहीं निभा सकता। मैं आईपीएल में भी इन्वॉल्व रहता हूँ और आईपीएल में वक्त देता हूँ मैं वहाँ पर। और अगर आप आगे देखेंगे तो इसमें रिकी पॉन्टिंग बात कर रहे हैं कि जो नेशनल हेड Coach की जिम्मेदारी होती है वो एक साल में तकरीबन 10 या 11 महीने की जॉब होती है और उस दौरान शायद वो चीज़ मैं ना निभा पाऊँ और ये मेरी लाइफस्टाइल में फिट नहीं बैठता। इसके अलावा आगे अगर आप देखें रिकी पॉन्टिंग कह रहे हैं कि मैं नहीं निभा सकता, मतलब कि परिवार को समय देना है, घर पर समय देना है, 10-11 महीने का काम एक साल में नहीं होगा। आप जानते हैं कि आईपीएल में है रिकी पॉन्टिंग दिल्ली कैपिटल्स के साथ जुड़े हुए, लेकिन वहाँ पर काम जो है वो 2 महीने का ही होता है और उसके बाद फिर वो फ्री हो जाते हैं। इसके अलावा और भी दुनिया में लीग्स आते हैं जहाँ पर आप देखते हैं कि ये लोग कोचिंग करते हुए दिखाई देते हैं। अब इसके अलावा एक और व्यक्ति के बारे में बात कर लेते हैं जिनके बारे में चर्चा थी कि वो Team India का हेड Coach बन सकते हैं, एंडी फ्लावर। उन्होंने तो साफ साफ मना कर दिया है कि I have not applied and I would not be applying for the job, मतलब कि मैंने अप्लाई नहीं किया और मैं अप्लाई करूंगा भी नहीं। यानी कि एंडी फ्लावर जो हैं वो तो बिल्कुल ही इंटरेस्टेड नहीं है यहाँ पर। और आप जानते हैं कि एंडी फ्लावर भी आईपीएल में दिखाई देते हैं, आरसीबी की टीम के साथ जुड़े हैं। इवन रिकी पॉन्टिंग भी दिल्ली के साथ जुड़े हुए हैं। यहाँ तकरीबन दो महीने की जॉब होती है, इसके बाद वो अपना निकल जाते हैं और उसके बाद भी तमाम दुनिया भर में लीग्स चालू है। तो कहीं ना कहीं आप देखते ही हैं इनको जिम्मेदारी निभाते हुए, हर जगह लीग्स आ रही है। और इंडियन टीम की कोचिंग का जहाँ तक सवाल है तो वो आप देखेंगे कि Team India नया कोच ऐसा ढूंढ रही है जो 2027 वर्ल्ड कप तक टीम के साथ रहे। और अगर आप वक्त की बात करें तो अभी तकरीबन तीन साल होंगे उस चीज़ में, तो इस तरीके की जिम्मेदारी कौन निभाएगा ये देखना दिलचस्प होगा। और भी कुछ नाम आ रहे हैं, उन नामों पर देखेंगे कि क्या अपडेट सामने आ रही है। एक अलग वीडियो लेकर आएंगे कुछ देर में आपके लिए, उसमें नाम देखेंगे कि कौन से नाम सबसे ज़्यादा मजबूत नज़र आ रहे हैं कोचिंग के लिए Team India के, तो वो हम आपको बताएंगे। बाकी आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, Sports Tak को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन की घंटी दबाइए। वीडियो अगर आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो ज़रूर कर लीजिए।